Namskar dosto, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Nya Career में। दोस्तों phonepe wallet में आप अपनी KYC किस प्रकार से कर सकते हैं मोबाइल फ़ोन के माध्यम से आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। जी हां दोस्तों, यदि आपको भी अपने मोबाइल से phonepe wallet की KYC करना सीखना है तो हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देर के वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, यदि आपने हमारी इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया है तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिए, और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि अगली बार जब भी हम ऐसी लेटेस्ट और इन्फॉर्मेशनल वाली वीडियोस डालें तो आप तक जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के आज की जो कमाल की वीडियो है स्टार्ट करते हैं।
दोस्त
दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले phonepe wallet पे विजिट करना होगा। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे जो है हम अपना phonepe wallet ऑन कर लेते हैं। जब आप phonepe wallet पर ऑन करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आता है। अब दोस्तों आपको अपनी KYC करने के लिए सिंपली यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है। ये आपको जो पीपल का लोगो बना हुआ है, आपको सिंपली इसी पर क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे आपको रिडायरेक्ट किया जाता है आप ही की प्रोफाइल पर। जी हाँ दोस्तों, जहाँ पे ऊपर आपको आपका नाम और मोबाइल नंबर देखने को मिलता है, यहाँ पे आपको आपका बैंक देखने को मिलता है कि आपने कौन सा बैंक ऐड किया हुआ है। अब दोस्तों आपको KYC करने के लिए सिंपली यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है, ये एरो की बना हुआ, तो आपको सिंपली इसी पर क्लिक कर देना है। तो जब आप इस पर क्लिक करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने आपका पर्सनल डिटेल देखने को मिलता है और नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए आएंगे तो यहाँ पे आपको KYC डिटेल्स देखने को मिलता है। इस KYC को कंप्लीट करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे कंप्लीट now वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। तो चलिए दोस्तों, हम यहाँ पर अपनी जो है KYC डिटेल्स पर क्लिक कर लेते हैं। कंप्लीट now वाले ऑप्शन पर क्लिक करते ही दोस्तों आपको रीडायरेक्ट किया जाता है कुछ इस प्रकार से एक नए इंटरफेस की तरफ। अब यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे देख सकते हैं लिखा हुआ मिलेगा कंप्लीट KYC, तो आपको सिंपली इसी बटन पर क्लिक कर देना है। जब आप कंप्लीट KYC वाले बटन पर क्लिक करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने एक पॉपअप आता है, जहाँ पर अब आपसे आपका एक लीगल डॉक्यूमेंट मांगा जाएगा। तो जहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं पैन कार्ड ऑलरेडी सेलेक्टेड है। यहां पे जो है यदि आप इसको चेंज करना चाहते हैं, आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो आप दूसरा कोई डॉक्यूमेंट देना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको यहाँ पे चेंज डॉक्यूमेंट का ऑप्शन मिलता है, जहाँ पर क्लिक करके आप जो है इनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट दे सकते हैं अपनी KYC को कंप्लीट करने के लिए। फर्स्ट ऑप्शन में दोस्तों पैन कार्ड देखने को मिलता है, सेकंड ऑप्शन आपको ड्राइविंग लाइसेंस देखने को मिलता है, थर्ड ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर वोटर आईडी कार्ड देखने को मिलता है, और फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर दोस्तों पासपोर्ट मिलता है, और लास्ट ऑप्शन दोस्तों फिफ्थ का, जहां पे आप नरेगा जॉब कार्ड को भी यहां पे यूज़ कर सकते हैं अपनी KYC को कंप्लीट करने के लिए। तो चलिए दोस्तों, हम यहां पर जो है अपने पैन कार्ड का यूज़ करते हैं। पैन कार्ड के थ्रू अपनी KYC करेंगे। तो यहाँ पर हमने पैन कार्ड को सेलेक्ट किया है। आपको जिससे KYC करनी होगी आप वो यहाँ पर डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों, पैन कार्ड सेलेक्ट करने के बाद देख जैसा कि देख सकते हैं हमें यहाँ पर जो है अब अपना पैन कार्ड नंबर फिलअप करना है। आपका जो भी पैन कार्ड नंबर है वो आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। उसके बाद दोस्तों पैन कार्ड में जो आपका नाम लिखा हुआ वही नाम आपको इस बॉक्स के अंदर फिलअप कर देना है। तो चलिए दोस्तों, हम यहाँ पे जो बेसिक डिटेल्स है ये इसको फिलअप कर देते हैं, उसके बाद आपको आगे का प्रोसेस बताते हैं।
जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे जो है अपना पैन कार्ड नंबर और नाम जो है एंटर कर दिया है। तो चलिए अब यहाँ पे जो है इन दोनों को करने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिलता है दोस्तों सबमिट बटन। आपको सिंपली इस सबमिट बटन पर ही क्लिक कर देना है। सबमिट बटन पर क्लिक करते ही दोस्तों आपकी जो केवाईसी है डन हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, बस इतना ही करते ही आपकी केवाईसी डन हो जाएगी। केवाईसी हुई है या नहीं हुई है इसको देखने के लिए दोस्तों आप देख सकते हैं केवाईसी डिटेल्स जो ऑप्शन मिलता है आपको, यहाँ पर आपको जो है ग्रीन कलर का एक ये राइट टिक देखने को मिलेगा। इसका मतलब होता है दोस्तों कि आपकी जो केवाईसी है वेरीफाई हो चुकी है और यहाँ पे जो है दोस्तों आपकी केवाईसी जो है सक्सेसफुली हो चुकी है।
का और
तो दोस्तों इस प्रकार से जो है आप अपना phonepe wallet में केवाईसी को बड़ी आसानी से सक्सेसफुली डन कर सकते हैं, वेरीफाई भी कर सकते हैं, तुरंत वेरीफाई होता है दोस्तों इंस्टेंट।
चलिए दोस्त
तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही।
तो चलिए
यदि आपको phonepe wallet से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।
आप हमें।
दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक जरूर कीजिएगा और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि अगली बार जब भी हम ऐसी लेटेस्ट और इन्फॉर्मेशनल वाली वीडियोस डालें तो आप तक जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ।